नमस्कार दोस्तों, ट्रिपल iiiem के आस्क ट्रिपल iiiEM प्रोग्राम के अंदर आप सब लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप सब लोग जानते हो, ये प्रोग्राम हमने स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए बनाया हुआ है कि जिसको export इंपोर्ट के लेके मन में कुछ क्वेश्चंस है, क्वेरीज है या और कुछ जानना चाहते हैं। तो अगर आपके मन में भी कुछ क्वेश्चन है, आपको भी export इंपोर्ट के लेके कुछ जानना चाहते हैं, तो हमने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना के रखे हुए हैं। मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि एक बार वो गो, वीडियो गो थ्रू कर लीजिए, which will be really helpful to you to start your export import business और build your career in export and import industry, right. और, अ, अगर उसके बाद भी आपके मन में कुछ क्वेश्चन रहता है या कुछ डाउट रहता है तो हैशटैग आस्क ट्रिपल iiiem लिख के आपके आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो अगर मैं आज के क्वेश्चन की बात करूं तो मिस्टर एच एच भाई करके हैं, उन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि सर पता कैसे चलेगा कि किस कंट्री में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट और सर्टिफिकेट चाहिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा कि बहुत सारे लोगों को export इंपोर्ट नहीं करने का एक रीज़न ये भी होता है कि उनको डॉक्यूमेंटेशन से डर लगता है कि मैं जानता नहीं हूँ, मुझे पता नहीं export इंपोर्ट में क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, और जब भी हम पेपर्स की या कागज़ों की बात करते हैं तो हम लोग डर जाते हैं। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, export इंपोर्ट एक सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज और सिस्टमेटिक इंडस्ट्री है, राइट, जहाँ पे ऑलमोस्ट 95% डॉक्यूमेंट्स आर सिमिलर। एक बार आपने डॉक्यूमेंट्स बनाना सीख लिया, वेदर it should be shipment से पहले बनाने के या शिपमेंट के बाद बनाने के, 95% डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं सब कंट्री के अंदर सेम होते हैं। यानी आप अफ्रीका के जंगल में एक्सपोर्ट कर रहे हो या यूएस के टॉप मोस्ट बिल्डिंग के अंदर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, राइट, आपको एक्सपोर्ट करने के जो स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट चाहिए वो 95% केसेस में सेम होते हैं। सिर्फ पाँच, चार या 5% डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं जो उस कंट्री के कंट्री हिसाब से अलग-अलग होते हैं, राइट। अगर वो भी जानना है, अगर वो जानना चाहते हो कैसे जान, सवाल ये आपका है कि सर वो 4-5% डॉक्यूमेंट मैं कैसे जानूं, राइट। तो अगर वो 4-5 कंट्री की बात करूँ तो आप जिस कंट्री के अंदर भी फोकस कर रहे हो, यानी आपने प्रॉपर प्रोडक्ट रिसर्च किया है, आपने प्रॉपर मार्केट रिसर्च किया है, राइट, कि आपको पता है कि मेरा ये टारगेट मार्केट है, तो आप वहाँ की जो एम्बेसी, इंडियन एम्बेसी जो है उस कंट्री में बैठी हुई, उसका आप पूछ सकते हो कि वहाँ पे एक्सपोर्ट करने के लिए आपको क्या-क्या स्पेशलाइज्ड डॉक्यूमेंट चाहिए। उसके अलावा राइट, आपका जो भी इंपोर्टर होता है उससे भी आप एक बार पूछ सकते हो कि आपको वहाँ पे क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। उनकी जो एम्बेसी इंडिया में है, यानी अगर आप एग्जांपल लेते हैं हम लोग कि हम लोग एक्सपोर्ट करना चाहते हैं मलेशिया के अंदर, तो मलेशिया की जो एम्बेसी, एम्बेसी जो है या कॉन्सुलेट जनरल जो बैठते हैं इंडिया के अंदर, उनको भी आप पूछ सकते हो कि आप मुझे मलेशिया में ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करना है तो मुझे उसके लिए मलेशियन Requirement के हिसाब से क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए।
Indian trade portal dot in पे जाओगे, वहाँ पे भी बहुत सारी कंट्री के उन्होंने स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं कि कोई भी एच एस कोड के वहाँ पे कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो आपको लगते हैं to clear the cargo in that country. But जैसे मैंने आपको बताया, export इंपोर्ट डॉक्यूमेंट्स को लेकर डर रखने की ज़रूरत नहीं है। 95% प्रोडक्ट और 95% कंट्रीज़ के अंदर प्रोडक्ट्स, जो डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट डॉक्यूमेंट्स जो रहते हैं, सब कंट्री में सेम रहते हैं, राइट। क्योंकि ये यूनिवर्सल स्टैंडर्ड फॉलो किया गया है, राइट, कि वहाँ पे एक स्टैंडर्डाइज सिस्टम है कि वहाँ पे एक ही स्टैंडर्ड के डॉक्यूमेंट आएंगे तो वो डॉक्यूमेंट ही फॉलो होंगे, नहीं तो कन्फ्यूजन होगा ना। चाइना अपने अलग डॉक्यूमेंट बनाए, अमेरिका अपने अलग डॉक्यूमेंट बनाए, अफ्रीका अपने अलग डॉक्यूमेंट बनाए, फ्रांस अपने अलग डॉक्यूमेंट, तो एक्सपोर्ट कैसे बढ़ पाएगा। उसी चीज़ को फॉर्मुलेट करने के लिए एक यूसीफ यूनिफॉर्म कस्टम प्रैक्टिस के अंतर्गत स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स बनाए गए हैं जिसके अंतर्गत ही आपको एक्सपोर्ट करना होता है। तो आपके मन में कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन को लेकर डाउट हो, आपके मन में कुछ भी सर्टिफिकेशन को लेकर डाउट हो, तो प्रॉपरली एक बार पूरे सिस्टम समझ लीजिए। आप अगर ये सिस्टम समझ लो, ये यूनिवर्सल सिस्टम है, ये ना कोई iiiEM ने या Dipak Manohar ने अपने घर पे बनाई हुई सिस्टम नहीं है। ये सिस्टम सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज और प्रॉपर चैनल से सेट की हुई सिस्टम है जो हर एक कंट्री को अप्लाइड होती है, राइट। भले शुरू में इंडिया और अफ्रीका, चाइना और यूएस, सब कंट्री के लिए अप्लाइड होती है। उसके स्टैंडर्ड फॉर्मेट्स बनाए गए हैं। आपको सिर्फ फिल इन द ब्लैंक जैसा ही काम करना, डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट्स भी रेडी है, आपको सिर्फ fill in the blanks, right. जब एग्जाम देते हैं वो क्वेश्चन आता है उसमें फिल इन द ब्लैंक्स होता है, उसी तरह से आपको ब्लैंक फिल करनी है, राइट, कि जहाँ पे उसका भी स्टैंडर्ड बना कि किस पे क्या लिखोगे, किस में क्या क्या टर्म्स लिखोगे, किस तरह से करोगे। सो, इतना अच्छा ऑर्गेनाइज्ड वे से ये एक्सपोर्ट होता है। पर ये कब कर सकते हो? जब आप इस सिस्टम को प्रॉपरली जानते हो और समझते हो। ड्यूरिंग द प्रोग्राम हम लोग सारे डॉक्यूमेंट देख के भरना भी सिखाते हैं कि कौन से कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, किस तरह लगते हैं, राइट, और कौन सी कंट्री के लिए क्या क्या अलग अलग डॉक्यूमेंट होते हैं, वो भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग उसके अंदर सिखाते हैं। तो वो भी आप समझ के प्रॉपरली सीख के आप कर सकते हो। We have 34 center plus across India, with the only organization having 34 plus centers across India, जहाँ पे हम लोग सब लोग को सिखाते हैं कि कैसे एक्सपोर्ट करना। और जो लोग खुद ये कर रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनी के अंदर जो खुद कर रहे हैं ये लोग, वही आके आपको सिखाते हैं कि कैसे करोगे, क्या क्या करोगे। उसके बाद का भी हमारा सपोर्ट सर्विसेज है, हेल्प डेस्क का सपोर्ट देते हैं हम लोग। उसके बाद के प्रोग्राम के बाद भी आपको कुछ भी सपोर्ट चाहिए तो हमारा सारा सपोर्ट सिस्टम उसके लिए अवेलेबल है, right. I am sure H H भाई जी आपको आपका आंसर मिला होगा। अगर आपको ये आंसर लगता है तो मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको रेगुलर बेसिस पे ये सारी अपडेट मिलती रहे। आपके दोस्तों तक भी ये पहुंचाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को लेके अवेयर हो, जागरूक हो और धीरे धीरे करके भारत का एक्सपोर्ट बढ़ पाए, right. So I am sure कि आपको आपका आंसर मिला होगा। प्लीज़ एक्सपोर्ट को लेके जागरूकता लाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस फील्ड में लाइए। तो आइए हम सब मिलके भारत का एक्सपोर्ट बढ़ाएं और भारत के वो जो सुनहरे दिन थे भारत में वापस ले आए। जय हिंद, जय भारत।